अभिनेत्री Vidya Balan की फिल्म begum Jaan जनवरी में प्रदर्शित होने वाली थी, लेकिन बॉक्स ऑफिस पर दंगल के जोर को देखते हुए फिल्म की रिलीज को मार्च तक टाल दिया गया है। ये फिल्म एक वैश्यालय की कहानी है जिसकी मालकिन के किरदार में Vidya Balan है। फिल्म का कंटेंट बोल्ड है, इसलिए इसी तरह के संवाद और दृश्य भी फिल्म में है। सेंसर ने फिल्म को ए सर्टिफिकेट दिया है। केवल वयस्कों के लिए का सर्टिफिकेट देने के बावजूद सेंसर ने फिल्म पर ग्यारह कट्स लगाए हैं। फिल्म के निर्माता महेश और मुकेश भट्ट ने ये कट्स मंजूर कर लिए हैं और वो ट्रिब्यूनल में जाने की नहीं सोच रहे हैं। ये ग्यारह कट्स फिल्म के संवाद और अपशब्दों पर लगाए गए हैं। फिल्म में नसीरुद्दीन शाह, गौहर खान और पल्लवी शारदा भी मुख्य भूमिकाओं में हैं। फिल्म का निर्देशन sreejit mukherjee ने किया है। अभी वीडियो को लाइक करें, share करें और अभी चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी न्यूज़ देखने के लिए। फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ। Bye bye.